Welcome to BeatTheStreet. मैं हूं सीए सुदर्शन भंडारी और आज हम बात करने वाले हैं एनुअल रिपोर्ट्स को कैसे पढ़ा जाए। ठीक है, it is one of the most comprehensive document to read about a company. ठीक है, सो अभी वापस से मार्च क्वार्टर ख़त्म हो चुका है, F Y twenty two has been over now. तो अब बहुत सारी कंपनीज के Annual Report स्टार्ट हो चुकी है। सो, जिसमें से अगर अपन बात करें, सबसे पहले TCS की Annual Report आई है। सो, इसके एग्जाम्पल के थ्रू अपन यहाँ पे जानेंगे कि Annual Report एक बहुत कॉम्प्रिहेंसिव डॉक्यूमेंट होता है जिसमें लगभग 400 टू 300 पेजेस का डॉक्यूमेंट होता है। बट उसमें से क्या-क्या चीज़ें आपको देखनी चाहिए और क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिससे अपने को कंपनी के परफॉर्मेंस के बारे में पता पड़ेगा और कैसे Annual Report के थ्रू आप एनालिसिस कर सकते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। आने वाले कुछ महीनों में हम लोग बहुत सारी एनुअल रिपोर्ट्स कवर करेंगे जैसे हम लोग ने लास्ट टाइम कवर किया था। So please subscribe to our channel. अच्छा, एक की लर्निंग यहाँ पे अपन डिस्कस कर लेते हैं सबसे पहले कि हर बार एक क्वेश्चन रहता है कि एनालिसिस कहाँ से किया जाए, एक बेसिक एनालिसिस कहाँ से किया जाए किसी भी कंपनी का करना हो। तो हम लोग ने हर बार बोला है कि आप स्क्रीनर डॉट इन को यूज़ कीजिए, वहाँ से आपको एक बेसिक फाइनेंशियल्स पैरामीटर वैल्यूएशंस वगैरह सारी चीज़ें मिल जाएगी। उसके अलावा अगर आपको बिजनेस को समझना है तो कंपनी की इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन होती है। कभी भी किसी भी कंपनी की अगर इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन, जो कि मैंडेटरी डॉक्यूमेंट नहीं है बट बहुत ही कंसाइज्ड डॉक्यूमेंट होता है, अगर आपको देखना है तो basically company generally quarterly results के बाद अपलोड करती है B S E India dot com पे। नहीं तो आप कंपनी का नाम लिखिए और उसके आगे इन्वेस्टर रिलेशंस लिखिए तो वहाँ पे आपको ज़रूर वो डॉक्यूमेंट मिलेगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं रिलायंस लिखता हूँ, इन्वेस्टर रिलेशंस गूगल पे सर्च करता हूँ तो वहाँ पे मेरे को ज़रूर वो डॉक्यूमेंट मिलेगा। तो पहले बात होगी इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन, जो कि मेरा फेवरेट है। दस, थर्टी टू फोर्टी पेजेस का होता है मैक्सिमम, और वहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाती है। उसके बाद क्या होता है, बहुत सारी कंपनीज जब भी कॉर्पोरेट एक्शन प्लान करती है, बाय बैक वगैरह या फिर क्यू आई पी वगैरह, तो उसके थ्रू भी अपना बेसिकली है ना एक लंबा खासा डॉक्यूमेंट रिलीज करती है। ठीक है, तो वो एक रिसोर्स हो गया है क्यू आई पी डॉक्यूमेंट्स और या फिर बाय बैक के लेटर ऑफ ऑफर्स आप देख सकते हैं। Then D R H P, R H P तो मेरा ऑल टाइम फेवरेट है। आर एच पी तो आई आई वुड से कि आई पी ओ का जो एक डॉक्यूमेंट होता है, फाइलिंग होता है, वो one of the most comprehensive insight होती है। ठीक है, सो अगर आपको ये सारे बेसिकली देखने की क्या क्या इन्वेस्टिंग सोर्सेज और अवेलेबल है, तो हम लोग आज इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक थ्रेड अटैच कर देंगे Twitter का, जो हम लोग अपडेट करते, करने वाले हैं और ज़्यादा से ज़्यादा, जहाँ पे आपको सारे investing resources to research a company वो आपको अवेलेबल हो जाएंगे। चलिए TCS के Annual Report की बात करते हैं। सो बेसिकली ये TCS का कंटेंट है। अब इस कंटेंट में दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि बेसिकली क्या-क्या अपने को पढ़ना होता है। सो बेसिकली यहाँ पे ये कंटेंट है, ये पूरे TCS के Annual Report में क्या-क्या सारी चीज़ें हैं। सबसे पहले अपने को ये जो बेसिकली होता है सेक्शन, पहली बात तो ये TCS करती क्या है, अबाउट TCS, वो मैनेजमेंट का क्या कहना है, that is an important important thing. ठीक है, so that's basically letter to share holders जो होता है, जो कि बाकी बाय चेयरमैन और सीईओ होता है, वो हमेशा पढ़ना चाहिए। ठीक है, उसके बाद एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे होता है, वो बेसिकली इनका एक होता है यहाँ पे एम एन डी ए, ठीक है, management discussion and analysis, it is also an important one. उसके बाद फिर एक इंडिपेंडेंट ऑडिटर्स रिपोर्ट होती है जो आपको पढ़नी चाहिए। उसमें basically emphasis of matter, other matter paragraphs और की ऑडिट मैटर्स होते हैं, जहाँ पे ऑडिटर को कोई अगर कंसर्न होता है तो वो रेज करता है। फिर फिनेंशियल्स तो ऑब्वियसली आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट हो जाता है, फिनेंशियल्स भी आपको पढ़ने चाहिए। बट फिनेंशियल्स को कैसे देखना चाहिए या फिर फिनेंशियल्स में क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए वो भी अपन एक बार थोड़ा बहुत उसके हाईलाइट्स ले लेंगे, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो अपने को यहाँ पे देखनी चाहिए। बट उसके अलावा भी क्या होता है, जैसे TCS जो इतना बड़ा कंपनी है ना, तो उसकी Annual Report में बहुत सारी अदर इंसाइट्स भी मिलती है। सो फॉर एन एग्जाम्पल यहाँ पे TCS का इस बार का थीम रहा है, फॉर एन एग्जाम्पल तो थीम है वो है basically innovating for the greater futures. तो बेसिकली कंपनी का ये बोलना है कि accelerated innovation witness in the enterprise across all the industry. तो ये बेसिकली इनका इस बार का थीम रहा है। अब बेसिकली यहाँ पे उनका वही बोलना है कि कोविड के कारण अगर सादी भाषा में बात करें तो जितना भी ज़्यादा टेक्नोलॉजी अडॉप्शन हो रहा है वो हो यहाँ पे आने वाले समय में और ज़्यादा बढ़ता आएगा, ठीक है। और इसीलिए कंपनी ने एक बेसिकली सेगमेंट भी अपना फोकस बनाया है, ग्रोथ एंड बेसिकली ट्रांसफॉर्मेशन। तो वो इस बार इनका एक बिजनेस सेगमेंट है, एक वर्टिकल है जिस पे इनका सबसे ज़्यादा फोकस रहेगा। उसके अंदर बेसिकली क्या होता है, कंपनी अपना कोई भी इनका क्लाइंट बेसिकली अपने फिजिकल बिजनेस मॉडल को कैसे टेक बेस्ड बिजनेस मॉडल में बेसिकली कन्वर्ट कर पाए डिजिटली, ठीक है। सो ये इनका है। तो अब यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें इनने बड़े-बड़े शब्दों में लिखा है, बट घूम फिर के बात वही है, ठीक है। So you can definitely read it out by pausing this video, ठीक है। But I don't want to more focus on it because it is just a narrative, ठीक है। इसमें कुछ ज़्यादा इंसाइट्स नहीं है। फिर यहाँ पे आपको पता पड़ता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कंपनी के कौन कौन है। इसमें एक, एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स कितने हैं, सफिशिएंट अमाउंट ऑफ है या नहीं, और उनकी यहाँ पे बेसिकली बैकग्राउंड क्या है, उनका कंपनी से के साथ क्या रिलेशन है, वो भी आपको देखना चाहिए। बहुत बार ऐसी कंपनी, कुछ कंपनीज में देखा गया है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स होते तो हैं बट वो आखिर में इंडिपेंडेंट नहीं होते, उनका क्वालिफिकेशन इतना नहीं होता, ठीक है। तो वो एक चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब मैं जैसे एग्जांपल देता हूँ, के के मिस्त्री हैं जो एच डी एफ सी के हैं, वो इनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में बैठते हैं, ठीक है। So that makes a board की यहाँ पे आपको क्वालिटी पता पड़ती है, ठीक है। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हमेशा स्ट्रांग होना चाहिए, सो वो आप यहाँ पे देख सकते हो। फिर उनका बेसिकली यहाँ पे बताया गया है कि और किस तरह के लोग हैं। अच्छा, TCS की जो पूरी मैनेजमेंट टीम है उसमें से केवल एक बंदा इनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में है, वो है राजेश गोपीनाथ, जो कि कंपनी के सीईओ है। तो मैनेजमेंट टीम क्या होती है भैया, दो चीज़ें होती है, मैनेजमेंट टीम और बोर्ड में बहुत डिफरेंस होता है। मैनेजमेंट टीम यानी जो कंपनी के रोज़ के बिजनेस में एग्जीक्यूटिव लेवल पे काम करती है, ठीक है, एग्जीक्यूशन में काम करती है। और board basically oversight and review करता है, तीन महीने में एक बार या एक दो महीने में एक बार मिलके वो केवल मैनेजमेंट से मिलता है और देखता है कि कंपनी ने परफॉर्म सही किया है या नहीं किया है। So there is a difference. Basically जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं वो नॉन एग्जीक्यूटिव रोल होता है, उनका मेन बिजनेस TCS को चलाना नहीं है, मैनेजमेंट का मेन बिजनेस मेन काम है TCS को चलाना है।
राजेश गोपीनाथ है। फिर इसके अंदर chief marketing officer, chief operating officer, C T O, C F O, ये सारे लोग होते हैं। अब इनके बारे में भी अपन जान सकते हैं कि जो सी एच आर ओ है उनका क्या बैकग्राउंड रहा है, वो कितने साल के एक्सपीरियंस के थ्रू आए हैं, ठीक है, उनका बेसिकली सैलरी कितना है उनका। अब यहाँ पे इनके बाद, इनके अलावा यहाँ पे बिजनेस हेड्स हैं। अब बिजनेस हेड्स मतलब क्या होता है, बेसिकली इनके क्या क्या जो बिजनेस वर्टिकल्स है उनके हेड कौन कौन है। बहुत बार हमने देखा है, आपने देखा होगा जब भी कोई कंपनी में एक बड़ा एग्जीक्यूटिव अपॉइंट होता है तो उसके कारण शेयर प्राइस पे इंपैक्ट देखने को मिलता है। उससे बेसिकली अपन ये देखते हैं कि यार वो बंदा जो आ रहा है वो बेसिकली क्या बैकग्राउंड से आ रहा है। जैसे अभी अगर आपने देखा होगा लेटेस्ट में जुबिलेंट फूड वर्क्स के अंदर जो एक उनका नया सीईओ अपॉइंट हुआ है वो अमेजॉन से आ रहे हैं, ठीक है। So definitely that people's that person's background is affecting, ठीक है। सो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे लेटर टू चेयरमैन है। अब यहाँ पे जो चेयरमैन का लेटर है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। देखो इसमें आपको मैं एक और चीज़ बता दूँ, जो लेटर फ्रॉम शेयर होल्डर्स जो यहाँ पे दिया जाता है, ये लेटर टू शेयर होल्डर, इसमें हमेशा केवल नैरेटिव्स होते हैं। नैरेटिव्स का मतलब क्या होता है? नैरेटिव्स यानी केवल बातें या फिर केवल ज्ञान की बातें, ठीक है। बड़े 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 शब्द लिख देते हैं और उससे यहाँ पे आप कोई कंक्लूजन ड्रॉ नहीं कर सकते कि मैनेजमेंट की गाइडेंस क्या है, मैनेजमेंट का टारगेट क्या है। बहुत सारे लेटर्स में आपको यहाँ पे वो गाइडेंस मिलेगा, बट टीसीएस अपने कोई भी तरह की गाइडेंस ऑफिशियली रिलीज नहीं करता है, वो कंपनी का पॉलिसी है, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर अपन सिंपल सी बात करें तो इनका बेसिकली वही घूम फिर के बात है, threshold for the great opportunity and growth. और दूसरा उनका एक अभी भी कंसर्न है वो है supply chain disruption. But company के चेयरमैन ये बोलते हैं कि सप्लाई चेन डिसरप्शन को हम टेक के थ्रू यहाँ पे इनोवेट कर रहे हैं और उसको इरेडिकेट कर रहे हैं। फिर कंपनी के चेयरमैन ने थोड़े बहुत माइलस्टोन्स बताए हैं, 25 बिलियन डॉलर्स का माइलस्टोन कंपनी ने अचीव किया है, all time high incremental growth of revenue achieve करी है और मार्जिन जो कंपनी का 25% एबिटा मार्जिन है वो वन ऑफ द बेस्ट है, ठीक है। उसके बाद artificial intelligence and data are the key differentiators for the enterprises today. ये दो ऐसी चीज़ है टेक्नोलॉजी के अंदर जो बेसिकली डिफरेंशिएट करता है हर कंपनी को। उसके बाद यहाँ पे कंपनी का सस्टेनेबिलिटी और जीरो कार्बन फुटप्रिंट्स पे फोकस है, वो यहाँ पे कंपनी ने डिस्क्लोज किया है। फिर वहीं पे अगर अपन बात करें तो यहाँ पे एक और जो चीज़ बोली गई है, इनकी इस बार दो थीम भी रही है, एक तो कस्टमर सेंट्रिसिटी और दूसरा जीएनटी। ये बेसिकली कंपनी के दो बेसिकली ऐसे थीम्स हैं जिस पे कंपनी का फोकस है to grow their business. Customer centricity basically customer की जितनी भी डिमांड्स हैं उनको पूरा करना, एंड जीएनटी मतलब basically higher higher and larger implementation of technology across the business, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी का इंप्लीमेंटेशन करना ग्रोथ एंड ट्रांसफॉर्मेशन में आता है। So that's their theme and वो सब चीज़ें हैं। उसके बाद यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट ये जो है मेरे को लेटर फ्रॉम सीईओ थोड़ा अच्छा लगा, इसमें थोड़ी बहुत चीज़ें बहुत इंटरेस्टिंग है। फॉर एन एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, टीसीएस ने लास्ट करीबन है ना जो फ्री कैश फ्लो जनरेट किया है थर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का किया है और उन्होंने शेयर होल्डर्स में थर्टी एट थाउजेंड करोड़ का बेसिकली डिस्ट्रीब्यूट भी कर दिया है। मतलब जितना कैश जनरेट किया था पूरे बिजनेस ने पूरे साल में, उसका 102% हम लोग ने वापस शेयर होल्डर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। दिस मीन्स ये कंपनी बहुत ज़्यादा कैश रिच है और एसेट लाइट है। जितना कैश जनरेट हुआ उतना का उतना ही डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। इससे कंपनी की फाइनेंशियल साउंडनेस के बारे में बहुत ज़्यादा पता चलता है। फिर बाद में यहाँ पे कंपनी ने एक और चीज़ बताई है, कैश कन्वर्जन रेशो, वो एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया रहता है। कैश कन्वर्जन रेशो यहाँ पे 104% रहा है। बेसिकली कैश कन्वर्जन रेशो का फॉर्मूला होता है कि ऑपरेटिंग कैश फ्लोस, मतलब बेसिकली जो कंपनी का कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशंस है वो कितना है as a percentage of net profit, ठीक है, तो उससे पता पड़ता है। ये एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया होता है जो हमेशा अपने को देखना चाहिए। हमेशा ये जो रेशो होता है cash flow from operations divided by net profit, ठीक है, ये जनरली 80 टू 120% के बीच में होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद प्रॉफिट ग्रोथ और उसके बारे में बात करी गई है, ठीक है, एबिटा ग्रोथ और वो सारी चीज़ें हैं, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। अब यहाँ पे उसके बाद कंपनी ने ये बताया कि इनके की बिजनेस सेगमेंट्स क्या क्या है, जो आप यहाँ पे देख सकते हो। अच्छा, इनने अपने बिजनेस वर्टिकल्स को कैसे डिवाइड कर रखा है वो भी मैं बताता हूँ। एक तो इंडस्ट्री के बेसिस पे और एक रीजन के बेसिस पे। फॉर एन एग्जाम्पल बैंकिंग वाला जो बिजनेस है, ठीक है, अगर अपन बात करें तो इस पेंडेमिक ईयर के अंदर अभी जो ग्रोथ आई है वो सबसे ज़्यादा कहाँ से आई है, रिटेल एंड कंज्यूमर बिजनेस, मतलब रिटेल मतलब रिलायंस रिटेल जैसी कंपनियाँ, ठीक है, कंज्यूमर यानी एफएमसीजी जैसी कंपनीज को टेक्नोलॉजी सर्विस प्रोवाइड करके इनने 20% ग्रोथ हासिल करी है। मैन्युफैक्चरिंग वाला जो इनका बिजनेस है जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज को सर्व किया होगा, 16% की ग्रोथ है। बैंकिंग में 14%, then media and technology 17%, health care वाला जो बिजनेस है वो 20% से ग्रो हुआ है। उसके बाद अगर अपन जो अदर बिजनेसेस हैं वो सेवनटीन, सेवन परसेंट से हुआ है। ओवरऑल जो ग्रोथ आई है यहाँ पे अगर अपन देखें तो 15% की ठीक ठाक ग्रोथ है। देन अगर इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जो इनके मेजर मार्केट्स है, जिसमें से मेजर मार्केट इनका कौन सा है, नॉर्थ अमेरिका और कॉन्टिनेंटल यूरोप है, और यूके वाला जो है वो बेसिकली वहाँ से कितनी ग्रोथ आ रही है। तो अगर आप देखोगे ग्रोथ का परसेंटेज, इस कंपनी की ग्रोथ का परसेंटेज कितना है, मोटा मोटी इस कंपनी की ग्रोथ का परसेंटेज 15-20% है, तो don't expect more than that, ठीक है। ये एक इतना बड़ा कंपनी है कि इसका बेस, बेस साइज बहुत बड़ा है, ठीक है। सो यहाँ से अगर आप मल्टीफोल्ड ग्रोथ देखते हो कि 40-30% की ग्रोथ, तो definitely not possible for a company of the size of TCS, ठीक है। तो ये आपको यहाँ से पता पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, फिर यहाँ पे कंपनी के सीईओ बोलते हैं क्लाउड अडेप्शन ट्रेंड्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, that is an important thing. फिर कंपनी ने एक और चीज़ जो देखी है वो outsourcing of the business and IT operations देखा है, जो बहुत ज़्यादा हो रहा है। ये सारी चीज़ें अब जो कंपनी इस बार देख रही है, ठीक है, जो उनको बहुत ज़्यादा पर्टिकुलर बिजनेस में बहुत ज़्यादा पिकअप देखने को मिल रहा है, आप हमेशा ये देख सकते हो कि आने वाले क्वार्टर में उन पर्टिकुलर बिजनेसेस का क्या हुआ, ठीक है। जो कंपनी ने बोला लाइक जीएनटी, तो अब जीएनटी आप आने वाले समय में कंपनी कॉन कॉल्स में ज़रूर देखिएगा कि जीएनटी वाला बिजनेस किस तरीके से ग्रो हो रहा है। दैट्स बेसिकली आप कि-, किस तरीके से यहाँ पे कंपनी परफॉर्मेंस को आप एनालाइज करोगे। यहाँ पे कंपनी ने एक बोला है कि हम लोग जीएनटी का बिजनेस ग्रो करेंगे, आने वाले चार क्वार्टर में कंपनी उस बिजनेस को एक्चुअल में ग्रो कर पाई है क्या, वो आपको देख के पता पड़ जाएगा कि मैनेजमेंट जितना बोल रहा है वॉक द टॉक उतना हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। So that's an important thing.
अभी यहाँ पे एक जो वापस से इंपॉर्टेंट फैक्टर है, यहाँ पे होता है ऑर्डर बुक। अच्छा, ऑर्डर बुक क्या होती है? ऑर्डर बुक बेसिकली क्या होती है, कंपनी जब भी एक टाई अप करती है TCS या फिर इन्फोसिस जैसी, इनकी डील्स होती है। डील्स बेसिकली एग्रीमेंट होता है। फॉर एग्जांपल रिलायंस और TCS के बीच में डील होती है कि पूरा technology of the Reliance retail will be done by TCS। तो ये जो डील होगी मान लीजिए एक बिलियन डॉलर की हुई। अब ये एक बिलियन डॉलर की डील अगले तीन साल तक का रेवेन्यू आपको जनरेट करके देगी। तो वन बिलियन डॉलर की जो डील है इससे तीन साल तक मतलब बेसिकली 333 मिलियन का हर साल, हर महीने आप हर साल एक रेवेन्यू जनरेट होगा, ठीक है। तो आपकी ऑर्डर बुक वैल्यू से आपको पता पड़ेगा कंपनी के पास कितनी डील्स है। इस बार कंपनी ने लगभग 11.3 बिलियन डॉलर्स की नई डील साइन करी है। टोटल इनकी जो ऑर्डर बुक है वो 34.6 बिलियन डॉलर्स के आसपास आती है। अब मैं अगर इसमें एक रेशो है जो आपको पता पड़ेगा, एक यहाँ पे जो रेशो है वो है वो है बुक टू बिल रेशो, मतलब मेरी कितनी ऑर्डर बुकिंग हो रही है और उसके अगेंस्ट में मेरा कितना रेवेन्यू है, ठीक है। अब अगर यहाँ पे जो है वो हमेशा one one is to three का रेशो आ रहा है, ठीक है, मतलब मेरी हर तीन रुपए के रेवेन्यू पे मेरे को अभी आज की तारीख में एक रुपए का नया ऑर्डर मिल रहा है, ठीक है। That is a company which is basically matured company, तो ये एक अच्छा रेशो नहीं है, ठीक है। ये रेशो हमेशा उल्टा होना चाहिए। अगर आप कभी भी ग्रोइंग कंपनी देख रहे हैं तो वहाँ पे कैसा होना चाहिए, जैसे फॉर एग्जांपल प्राज हो गया या फिर इंटेलेक्ट डिजाइन एरिना या फिर कोई भी मिड कैप IT, तो वहाँ ये जो रेशो होना चाहिए ना bill to book to bill वाला रेशो, ठीक है, वो हमेशा आपका है ना वन से ज़्यादा होना चाहिए। मतलब बुकिंग ऑफ ऑर्डर्स हमेशा उनके पास हायर होने चाहिए as a percentage of their overall revenue, ठीक है। तो वो एक आपको अच्छा रेशो है जो आप हमेशा ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। So this has been what management has been saying, ठीक है। यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैनेजमेंट ने एक गाइडेंस दी है पूरे Annual Report के अंदर कि करंट पेस ऑफ ग्रोथ के साथ we we definitely expect doubling our revenues and hitting the fifty billion dollar mark. अब इसका मतलब ये है बेसिकली कंपनी ने यहाँ पे एक 15 मिलियन डॉलर का एक रेवेन्यू टारगेट सेट किया है, बट कब तक अचीव होगा वो कंपनी ने नहीं बताया है। सो डेफिनेटली इट मेक्स थोड़ा ये स्टेटमेंट वापस वेक हो जाता है। वापस जो जीएनटी अपॉर्चुनिटी है वो कंपनी ने यहाँ पे डिस्क्लोज करा है। Then the year gone by, अब यहाँ पे बहुत सारे माइलस्टोन्स के बारे में डिस्क्लोजर होता है। माइलस्टोन्स में क्या क्या चीज़ें होंगी, कंपनी ने किस तरह की डील्स हासिल करी है, किस तरह के अवार्ड्स मिले हैं, क्या क्या कंपनी के साथ हुआ है, बायबैक हुआ है, कितना हुआ है, क्या हुआ है। तो ये बेसिकली कंपनी का पूरा एक साल का ट्रैक रिकॉर्ड होता है, ठीक है। तो वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। वो सारी चीज़ें जो कंपनी ने यहाँ पे डिस्क्लोज करी है मैं आपको फटाफट क्विकली गो थ्रू करूँगा। इनने जैगवार के साथ बेसिकली अपना एक है ना टाई अप किया है जो कि अल्टीमेटली एक टाटा सन्स की कंपनी है। अब यहाँ पे बेसिकली जो नई टीम है जैगवार की रेसिंग वाली, उसका नाम हो गया जैगवार TCS रेटिंग। सो एक एडवर्टाइजमेंट स्ट्रेटेजी जो आप कह सकते हो। फिर इसमें लगातार बहुत सारे तरह तरह की चीज़ें होती है एंड बेसिकली किस तरह की डील्स है उसके बारे में डिटेल होती है। देन एक ये मेरा एक अच्छा स्लाइड है जो यहाँ पे मेरे को अच्छा लगा, वो है TCS का इंटीग्रेटेड मॉडल। अब देखो क्या होता है, फाइनेंशियल कैपिटल के थ्रू आप रिसोर्सेज बिल्डअप करते हैं, ठीक है, उससे आपका क्या क्या बिल्डअप होता है। एक तो इंटेलेक्चुअल कैपिटल, नॉलेज बेस्ड आपका बढ़ता है, ठीक है, फाइनेंशियल कैपिटल के through. Then you develop human capital, मतलब एम्प्लॉयज़ वगैरह को लाते हैं। फिर आप नेचुरल कैपिटल बेसिकली रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज वगैरह हो गए। देन आप सोशली उसका बेसिकली कैसे यूटिलाइज करते हैं, सी एस आर वगैरह हो गया। अब ये सब मिलके पहले इनका मेन ऑपरेशंस क्या होता है, तो इससे पता पड़ता है ये इनका मेन ऑपरेशंस है, research, innovation, product, platform, services, solutions. फिर टैलेंट एक्विजिशन, टैलेंट का मैनेजमेंट, पीपल्स मैनेजमेंट जो इसमें आता है। फिर पार्टनर्स को ये सर्विस अपनी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। इससे बेसिकली यहाँ पे रेवेन्यू जनरेट होता है और वैल्यू क्रिएट होती है, गुडविल क्रिएट होता है, C S R and taxes के थ्रू होता है। देन ये basically at the end of the day यहाँ पे शेयर होल्डर्स के लिए वैल्यू क्रिएट होता है, ठीक है। तो ये एक कह सकते हो आप इंटीग्रेटेड बिजनेस मॉडल है। अब अपन एक एक बेसिकली इसके टाइप को समझेंगे। ये मेरा फेवरेट है, economic value generated and distributed. TCS के इंडिया में होने से कितना फायदा हुआ है ओवरऑल, ठीक है, वो आपको पता पड़ेगा, लगभग लगभग दो लाख करोड़। कैसे? एम्प्लॉय कॉस्ट एक लाख करोड़ का इनने एम्प्लॉय को फायदा दिया है। फिर यहाँ पे अगर अपन देखें कम्युनिटी इन्वेस्टमेंट्स यानी सी एस आर, ठीक है, कॉस्ट ऑफ ऑपरेशंस यानी TCS ने कभी भी कोई काम किया है, बेसिकली किसी को भी कोई कॉन्ट्रैक्ट दिया है, उनके बिजनेस चलाने में रेंटल कॉस्ट, किसी भी तरह का कॉस्ट, तो उससे पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए की वैल्यू जनरेट करके दी है। आर एन डी में कंपनी ने बाईस सौ करोड़ रुपए का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया है, जो कि इनके ओवरऑल रेवेन्यू का वन परसेंट से वन पॉइंट फोर परसेंट के आसपास बैठता है। फिर कंपनी ने टैक्स एक्सपेंस थर्टीन थाउजेंड करोड़ है and then thirty eight thousand crore company ने अपने शेयर होल्डर्स को पैसा दिया है। So this makes a complete आपको इंसाइट मिल रहा है कि कंपनी के होने से इंडिया में कितना फायदा हो रहा है, शेयर होल्डर को कितना हो रहा है, एम्प्लॉय को कितना हो रहा है, गवर्नमेंट को कितना होता है, सी एस आर में बेसिकली लोगों को कितना होता है। देन वापस अब ये फाइनेंशियल हाईलाइट्स है, जिसमें मेरा सबसे इंपॉर्टेंट जो मेरे को हमेशा लगता है, एक ये जो है कैश कन्वर्जन रेशो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज, इवन जो मिड कैप आईटी कंपनीज होती है उसमें भी ये रेशो इतना स्ट्रांग नहीं होता है। आपने देखा होगा बहुत सारी आईटी कंपनीज का रिसीवेबल्स बहुत बड़ा होता है, ठीक है, इनका रिसीवेबल्स डे भी बहुत कम है, ठीक है, तो that's an important trend. TCS की फाइनेंशियल साउंडनेस बहुत मार्वलस है, इट्स अ वर्ल्ड क्लास, ठीक है। उसके बाद अगर अपन देखें आप रेवेन्यू जो ट्रेंड है, पाँच साल का रेवेन्यू जो ग्रोथ है वो उसका C A G R growth ten percent है, don't expect more than that, ठीक है, ten to fifteen percent is a growth you can expect. Operating profit की जो ये यहाँ पे बेसिकली मार्जिन और ग्रोथ रही है वो आप यहाँ पे दे सकते हो। Simple simple twenty five to twenty seven percent का एक ऑपरेटिंग मार्जिन का यहाँ पे टारगेट रहा है, ठीक है, इससे ज़्यादा होता नहीं है। ईपीएस की ग्रोथ यहाँ पे कितनी रही है, दस परसेंट की रही है। मैं एक और चीज़ बोलता हूँ, ईपीएस और रेवेन्यू की ग्रोथ से आप क्या बेसिकली समझ सकते हो, इंडिया की जीडीपी की ग्रोथ कितनी है, लगभग लगभग एट परसेंट है। ऐसी कंपनियां जिनकी ग्रोथ रेट, रेवेन्यू की ग्रोथ रेट या फिर ईपीएस की growth rate, most importantly EPS की ग्रोथ रेट अगर आठ परसेंट से कम है उनको हमें अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। अब आप कह सकते हो कि टीसीएस का स्लो ग्रोथ है, बट ये एक ऐसी कंपनी है वो जितना कमा लेती है, जितना साल में कैश जनरेट करती है, उतना कैश यहाँ पे शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट भी करती है। So it has a basically huge financial soundness, high dividend paying stock है, हाई बायबैक और हाई शेयर होल्डर पे आउट वाला है। अच्छा, अगर अपन इस बारे में बात करें, कंपनी ने पूरे चार साल पाँच साल में जितना भी बेसिकली कैश जनरेट किया है वो कहाँ का यूटिलाइज हुआ है, तो 90 परसेंट कैश शेयर होल्डर्स में डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, बाकी जो दस परसेंट है कैपेक्स, एक्विजिशन और इन्वेस्टेड फंड्स में गया है। अगर इसको और थोड़ा समझें कि यार शेयर होल्डर पे आउट रेशियो कैसे बिठाया गया है, तो मैं आपको बताता हूँ। अगर आप देखोगे कंपनी ने कितना डिविडेंड अनाउंस किया है वो यहाँ पे आपको पता पड़ेगा, फिर स्पेशल डिविडेंड और बायबैक, इसके थ्रू कंपनी ने अपने कितने शेयर होल्डर्स को कितना पैसा बेसिकली जनरेट किया है। अगर आप देखोगे कंपनी ने अपना इस बार एफ वाई ट्वेंटी टू में ninety nine percent of the profit यहाँ पे शेयर होल्डर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। इससे पता पड़ रहा है कंपनी ऑलरेडी कैश रिच है, कैपिटल पूरी उसकी ज़रूरत पूरी हो चुकी है, किसी भी तरह के फर्दर कैपेक्स वगैरह की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी मिड कैप आईटी कंपनीज में अगर आपने देखा होगा तो ये शेयर होल्डर पे आउट रेशियो इतना ज़्यादा नहीं होता, वो बोलती है हमें टेक्नोलॉजी और उसमें इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है एंड फलाना ढिमका। सो यू कैन जस्ट मतलब कंपेयर। अब क्या होता है एट द एंड हर मिड कैप आईटी कंपनी का एक बेसिकली गोल तो यही है कि टीसीएस जैसी बड़ी बने, ठीक है। सो आप ये सारे रेशोज देख के ये पता कर सकते हो, अगर किसी भी मिड कैप आईटी कंपनी का ये जो साउंडनेस है, ये फाइनेंशियल साउंडनेस अगर उनमें देखने को मिल रही है तो you can definitely say that they have done a very great job, ठीक है। बिकॉज इस तरह की फाइनेंशियल साउंडनेस मेंटेन करना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। देन अपन यहाँ पे ह्यूमन कैपिटल है उसके बारे में बात की गई है, इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है अट्रीशन रेट। अच्छा, अट्रीशन रेट टीसीएस या फिर टेक्नोलॉजी कंपनी में क्यों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? देखो क्या है कि टेक्नोलॉजी एक ऐसा बिजनेस है जहाँ पे एम्प्लॉय की यहाँ पे जो बेसिकली इंटेलिजेंस की कीमत सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। आप देखोगे बहुत सारी कंपनीज ऐसी भी हैं जहाँ पे एट्रिशन रेट इससे भी हाई है, मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो उससे भी हाई है, बैंकिंग की बात करें उससे भी हाई है। बट अब क्या होता है, बैंकिंग और मैन्युफैक्चरिंग वाला ऐसा बिजनेस है जहाँ पे इतनी ज़्यादा स्पेसिफिक इंटेलिजेंस नहीं चाहिए, ठीक है। बट यहाँ पे basically human capital in technology makes the matters most, ठीक है। जहाँ पे हाई एट्रिशन रेट होता है इससे दो चीज़ें पे इंपैक्ट आता है। एक तो आपका क्लाइंट के साथ रिलेशनशिप खराब हो जाएगा, अगर मेरा वो बंदा उस क्लाइंट के साथ डील नहीं कर रहा है जो उस क्लाइंट को समझता है, अब कोई नया बंदा आ गया तो क्लाइंट को थोड़ा प्रॉब्लम होगा, ठीक है, बिजनेस डिस्ट्रप्शन हो जाता है। दूसरा, कोई नया बंदा अगर आता है तो मेरे को उसको पहले बेसिकली उसको समझाना पड़ेगा, उसकी ट्रेनिंग कॉस्ट लगेगी, that makes an important impact on my margins, तो इसलिए मेरे मार्जिन्स इंपैक्ट हो जाते हैं, ठीक है। हम लोग ने Telegram पे एक चार्ट डाला था बेसिकली टीसीएस और सभी आईटी कंपनीज का attrition rate versus EBITDA margins पे क्या इंपैक्ट रहा है पूरे चार पाँच सालों में, तो you can definitely check it out. आज हम लोग वापस उसको रीशेयर कर देंगे, तो आप Telegram चैनल पे हमें ज़रूर फॉलो कर लिया कीजिए।
ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट है ह्यूमन कैपिटल के अंदर। देन यहाँ पे टैलेंट डेवलपमेंट और उसके बारे में बात किया है, क्या क्या चीज़ें हैं। इंटेलेक्चुअल कैपिटल में बेसिकली क्या आता है, कंपनी के कोर बिजनेसेस क्या हैं एंड बाकी जो इनके प्लेटफॉर्म्स इनने तैयार किए, इनने जो सॉफ्टवेयर तैयार किए वो इंटेलेक्चुअल कैपिटल में आता है, तो उसके बारे में भी आप बेसिकली पढ़ सकते हैं। Being a non expertise, I am, I don't have any expertise in basically I T, so I don't want to get into the particular product कि वो क्या काम कर रहा है, ठीक है, बिकॉज एट द एंड यहाँ पे टी सी एस एक पूरा comprehensive and complete I T solution company है, ठीक है। वो तरह तरह के काम भी करती है, ए I am L में भी काम करती है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भी करती है, मशीन लर्निंग में भी करती है, ठीक है। एक मैं सॉफ्टवेयर की ज़रूर बात करूंगा, टी सी एस बैंक्स करके एक सॉफ्टवेयर है जो बेसिकली कॉम्प्रिहेंसिव सॉफ्टवेयर है फॉर द बैंकिंग कंपनीज, ठीक है। इस तरह के बहुत तरह तरह के और भी सॉफ्टवेयर है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, इनके बारे में पढ़ सकते हैं, ठीक है। और हमेशा एक और चीज़ आपको देखनी रहेगी, कभी भी कंपनी इस तरह का कोई नया सॉफ्टवेयर या फिर नया प्लेटफॉर्म या फिर नया टेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट यहाँ पे लॉन्च कर रहा है तो उसका भी आपको हमेशा देखना चाहिए कि कंपनी ने कोई न्यू प्रोडक्ट लॉन्च किया है तो उसके बाद उस पर कितना बेसिकली डील्स वगैरह साइन हुई है या फिर उस कंपनी के प्रोडक्ट को किसी ने लिया है या नहीं लिया है, ठीक है, वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है। फिर यहाँ पे एक आता है सोशल कैपिटल। अब इसमें दो चीज़ें होती है, कस्टमर्स के साथ आपका क्या-क्या रिलेशन है और एम्प्लॉयज़ के साथ और आपकी कम्युनिटी के साथ कैसा रिलेशन है। तो यहाँ पे कंपनी ने अपने क्लाइंट मैट्रिक्स के बारे में डिस्क्लोज किया, कितने क्लाइंट्स कितने मिलियन डॉलर्स के हैं। अगर अपन बात करें हंड्रेड मिलियन डॉलर्स प्लस का रेवेन्यू देने वाले 58 क्लाइंट्स हैं, 50 मिलियन डॉलर वाले कितने 120 हैं और यूएस 20 मिलियन डॉलर्स के अबव वाले लगभग 268 हैं। फिर यहाँ पे कंपनी ने एक और मैट्रिक दी है कि ऐसे क्लाइंट का पर, बेसिकली ऐसे रेवेन्यू पर, मतलब एक मिलियन डॉलर से ज़्यादा वाले जो क्लाइंट्स हैं उनका पर कस्टमर का कितना रेवेन्यू है, ठीक है, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हो, एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। बट ये क्लाइंट मैट्रिक्स हमेशा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप देखोगे ना, बहुत बार कंपनीज में, अभी जैसे मैं आपको बताता हूँ किस तरह का मार्केट में इम्पैक्ट कैसे आएगा, ठीक है। अब ये वाला जो बेसिकली है ना बहुत गोल्ड है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैट्रिक है। 58 क्लाइंट्स ऐसे हैं जिनका 100 मिलियन डॉलर्स का रेवेन्यू आता है। अब क्या होता है कि कल को मान लीजिए क्यू वन में कंपनी ने डिस्क्लोज किया ये हमारा क्लाइंट मैट्रिक्स है, और वहाँ पे आया कि ये जो 58 वाले जो 100 मिलियन डॉलर वाले ब्रैकेट में थे अब ये केवल 55 रह गए, तो कंपनी के स्टॉक पे उसका इंपैक्ट आ सकता है। क्यों? क्योंकि कंपनी ने अपने टॉप थ्री क्लाइंट्स को लूज कर दिया, और you can say top 50 मतलब जो सबसे ज़्यादा क्रीम क्लाइंट्स थे उसमें से तीन क्लाइंट कंपनी से कम हो गए, ठीक है। और अगर ये नंबर सिग्निफिकेंटली बढ़ जाता है तो वापस स्टॉक प्राइस में इंपैक्ट आता है। जस्ट वांट टू बेसिकली मैं हर चीज़ को आपके ना हर बिजनेस का एक बेसिकली इंपैक्ट होता है स्टॉक प्राइस पे, वो मैं आपको रिलेट करने को बता रहा हूँ। फिर यहाँ पे कंपनी ने बताया कि हमने हमारे इन्वेस्टर्स के साथ कैसे इंटरेक्ट किया है, तो लास्ट एफ वाई ट्वेंटी टू में एट फिफ्टी सिक्स टाइम्स यहाँ पे बेसिकली कंपनी ने इंटरेक्ट किया है। एनालिस्ट रिलेशंस, अच्छा ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है, मेरे को बहुत अच्छा लगा।
टीसीएस का बहुत सारी रिसर्च फर्म्स ने असेसमेंट किया, ठीक है, मतलब तरह तरह की रैंकिंग्स वगैरह देते हैं। तो इन असेसमेंट्स में से जहाँ पे टीसीएस को लीडर माना गया है, ऐसे 92 असेसमेंट्स ऐसे हुए थे जिसमें यहाँ पे टीसीएस को बेसिकली लीडर माना गया। अब आप इसमें कह सकते हो कि ये असेसमेंट किस तरीके का हो सकता है। Give me some example. Most innovative IT companies in India, best companies to do a job in India, ठीक है, इस तरह के असेसमेंट्स होते हैं, ठीक है। तो इन 92 की अगर लिस्ट देखनी हो तो लास्ट में कंपनी ने अपने Annual Report में ज़रूर उसके बारे में दिया है। Then very very important, I like this figure very much, TCS का ब्रांड वैल्यूएशंस कितने हैं as per the Brand Finance, तो वो आप देखोगे तो लगातार ग्रोथ होते हुए दिखाई दिया है। अगर एफ वाई सेवनटीन से भी बात करें तो आज लगभग अपना एफ वाई फिफ्टीन से बात करें तो अपना जो ब्रांड वैल्यूएशन है टीसीएस का लगभग डबल हो चुका है। That's an important metric to understand. फिर उसके बाद यहाँ पे थोड़े बहुत अवार्ड्स एंड रिकग्नाइजेशन होते हैं जो बेसिकली इम्पैक्ट करते हैं। ये जो अवार्ड्स एंड रिकग्नाइजेशन वाला कॉलम है ये आपको छोटी कंपनियों में ज़्यादा देखना चाहिए। फॉर एन एग्जाम्पल मैं एक आपको बहुत इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल देता हूँ वापस प्राज का। Praj basically top 50 bio renewable projects में से वर्ल्ड के टॉप 50 प्रोजेक्ट्स में से प्राज के दो प्रोडक्ट है जो टॉप 10 में आते हैं, और इंडिया की केवल इकलौती कंपनी जिसके बायो रिन्यूएबल प्रोजेक्ट्स यहाँ पे बेसिकली, अ, अ, यहाँ पे, अ, टॉप 50 या फिर टॉप 10 में आते हैं। तो इस तरह के अवार्ड्स एंड रिकग्नाइजेशंस का बहुत ज़्यादा इंपैक्ट होता है छोटी कंपनी पे। अगर देखो क्या है, बड़ी कंपनी है ना, इसको तो वैसे भी रिकॉग्नाइज्ड है, everybody know TCS is a great company in IT sector, but जब छोटी कंपनी को रिकॉग्नाइजेशन मिलते हैं ना इस तरह के अवार्ड्स के, तो उनका बिजनेस पे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इंपैक्ट आता है, तो वहाँ पे ज़्यादा इंपैक्ट होता है। फिर उसके बाद है यहाँ पे नेचुरल कैपिटल, ये बेसिकली है कि कंपनी ने अपना किस तरह से कार्बन फुटप्रिंट वगैरह कम किया है। तो मैंने एक, बस एक फैक्ट के बारे, बारे में बात करूँगा। 37% अपना जो, अ, कॉस्ट एनर्जी है वो इनका रिन्यूएबल्स है, ठीक है। फिर बहुत सारे तरह तरह के यहाँ पे कार्बन फुटप्रिंट के थ्रू इनके वो है, तो उसमें मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, but it becomes a very very important also. अगर जब आप ई एस जी एनालिस्ट है या फिर ई एस जी रिसर्च कर रहे हैं तो ये बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। देन सस्टेनेबिलिटी जो रिपोर्ट होता है वो भी आपको पढ़ना चाहिए, बहुत सारी कंपनीज का आता है। देन यहाँ पे कंपनी ने अपने कुछ की पार्टनरशिप डील्स के बारे में बात की है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, but I don't want to get into it, ठीक है। फिर यहाँ पे थोड़ा क्यू एंड ए सेशन है जो बेसिकली मैनेजमेंट ने डाला है with their H R and finance, but इसमें कुछ खास ज़्यादा चीज़ें हैं नहीं, so I didn't cover anything यहाँ पे। फिर इसराइल बैंकिंग जो मैंने इनको बताया, मैंने आपको बताया ना बैंक्स वाला जो सॉफ्टवेयर है वो बहुत अच्छा है, तो इसराइल बैंकिंग के साथ इनने कैसे उसको ट्रांसफॉर्म किया उस सॉफ्टवेयर के थ्रू। फिर स्विस री ने बेसिकली इसको कैसे यहाँ पे रिस्क पार्टनरशिप स्ट्रेटेजी बनाई है, तो उसके बारे में ये बेसिकली, अ, एक आप कह सकते हो कि क्लाइंट का फीडबैक है, कैसे टीसीएस के प्रोडक्ट्स के थ्रू क्लाइंट को बेनिफिट हुआ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती है इसमें। तो ये बेसिकली इसका, अ, मतलब चिट्टा बिट्टा हो गया।
फिर एक डायरेक्टर्स रिपोर्ट एक इंपॉर्टेंट मैट्रिक होता है जो आपको बहुत सारी एनुअल रिपोर्ट्स में पक्का पक्का मिलेगा बिकॉज़ एक रेगुलेटरी रिपोर्ट है। इसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें होती है but as a TCS ने ऑलरेडी वो सब चीज़ें कवर कर ली है तो एम एन डी ए वगैरह भी आपको सब यहीं पे मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि आपका वो रेम्यूनरेशन वाला वो भी सब चीज़ें आपको यहीं पे मिलेगी, ठीक है। So I don't get into कि रेम्यूनरेशन कितना है और कितना ज़्यादा है, वो सब मेरे को नहीं डिस्क्लोज करना है, यहाँ पे डिस्कस नहीं करना है, ठीक है। फिर आर एन डी वगैरह पे कंपनी ने कितना खर्चा किया है वो सब चीज़ें होती है। देन यहाँ पे अगर अपन बात करें तो एक यहाँ पे होता है corporate governance report, it's an important matric. यहाँ पे आप ये देख सकते हो कि कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने क्या-क्या काम किया है, कितनी बोर्ड मीटिंग अटेंड करी है, कितनी नहीं करी है। अब ये मैट्रिक जब इंपॉर्टेंट होता है जब कंपनी के डायरेक्टर्स यहाँ पे सारी बोर्ड मीटिंग अटेंड ना करें। फॉर एन एग्जाम्पल हमने शायद आई थिंक धनी के केस में मैंने आपको बताया था कि समीर गहलोत जो कि कंपनी के सीईओ हैं, उन्होंने लास्ट एक साल में बहुत कम बार बोर्ड मीटिंग अटेंड करी है। तो इससे पता पड़ता है कि डायरेक्टर या एमडी या सीईओ का फोकस कंपनी पे कितना है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे सबसे बिजी इनके बोर्ड में जो है वो एन चंद्रकाशन है, ठीक है। उन्होंने सारी बोर्ड मीटिंग्स बेसिकली यहाँ पे जो टीसीएस के चेयरमैन है उन्होंने अटेंड करी, तो that makes a very very important metric, ठीक है। तो वो उससे आपको पता पड़ जाएगा। फिर एम एन डी होता है, इसके बारे में क्या होता है बेसिकली इसमें कंपनी के बिजनेस और कंपनी जिस इंडस्ट्री में काम करती है उसके बारे में डिस्क्लोज होता है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है जो अपने को ध्यान में देना चाहिए। छोटी कंपनियों में क्या होता है, इतने सारे नैरेटिव्स नहीं होते, इतने सारे ग्राफ्स वगैरह नहीं होते, एम एन डी ए ज़रूर होता है, वो हमेशा पढ़ना चाहिए। अब टी सी एस ने अपना एक यहाँ पे बताया कि पूरे ग्लोबल I T market के अंदर इनका कितना बेसिकली मार्केट शेयर है, तो बहुत छोटा सा है, लगभग थ्री टू फोर परसेंट है यहाँ पे कंपनी ने डिस्क्लोज किया था। यहाँ पे I think two point three percent का मार्केट शेयर है, ठीक है। वो अब किस रे, रेट से ग्रो होगा किस रेट से नहीं होगा वो यहाँ पे डिस्क्लोज किया है, बट मैंने ऑलरेडी आपको रेट्स और ग्रोथ रेट के बारे में बता दिया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, फिर इनका बिजनेस का ओवरव्यू आ गया। फिर टीसीएस के क्या क्या थ्रेट्स एंड अपॉर्चुनिटीज़ है, कैसे उनने उसका आउटकम क्या है, क्या अप्रोच रहा है, वो भी यहाँ पे डिस्क्लोज किया है। So that's an important metric. फिर टीसीएस के सेगमेंटल रेवेन्यू का परफॉर्मेंस है, कहाँ से कितना बिजनेस आता है, किस एरिया से कितना बिजनेस आता है। बैंकिंग सेक्टर से सबसे ज़्यादा बिजनेस आता है और अमेरिका सबसे ज़्यादा ऐसी रीजन है जहाँ से बिजनेस आता है। यहाँ पे ग्रोथ रेट हमेशा इन कंपनीज के अंदर दो तरीके की होती है, एक बिजनेस की एक्चुअल ग्रोथ रेट होती है और दूसरा growth rate because of exchange होता है। यूएस डॉलर अगर बढ़ जाएगा, ठीक है, तो बेसिकली इनका रेवेन्यू वैसे ही बढ़ जाएगा। तो एक्सचेंज रेट भी होता है जहाँ पे आप ओवरऑल यहाँ पे एक्सचेंज रेट के थ्रू ग्रोथ इंपैक्ट कितना आया है, मतलब डॉलर के बढ़ने के कारण मेरा अगर रेट बढ़ गया तो वो आता है। हमेशा इन कंपनीज में कैसे ग्रोथ रेट देखने का, कांस्टेंट करेंसी वाली जो ग्रोथ रेट होती है वो हमेशा अपने को फोकस करनी होती है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे इंडस्ट्री वर्टिकल्स है, उनमें क्या क्या की स्पेंडिंग एरियाज है, कम कस्टमर्स क्या क्या कर रहे हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हो। अब क्या होता है कि कभी भी आपको बहुत ज़्यादा डीप रिसर्च करना है, ठीक है, मान लीजिए आपने यहाँ पे देखा कि एक इनने बेसिकली अपलोड, मान लीजिए अभी जैसे communication and media and technology है, इसमें फाइव जी पे बेसिकली कंपनी ने डिस्क्लोज किया है, तो you can definitely question the management और इन कॉन कॉल आप ज़रूर देख सकते हो कि फाइव जी पे कंपनी के ये इस बिजनेस वर्टिकल में अभी और क्या हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे की स्पेंडिंग एरियाज है, बेसिकली हर वर्टिकल में हर बेसिकली इंडस्ट्री में क्या क्या हो रहा है ये आपको पता पड़ेगा। अब मान लीजिए अगर आप मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में कभी पैसा लगाते हो तो आपको यहाँ से पढ़ के भी देख सकते हो कि यार मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर वाली कंपनीज टेक्नोलॉजी में कहाँ कहाँ इन्वेस्ट कर रही है, तो you can definitely find this out, ठीक है। तो आप इस तरीके से बेसिकली रिलेट कर सकते हो। जीएनटी थीम जो है मेन इनका है, वो यहाँ पे कंपनी ने डिस्क्लोज किया है, क्या क्या उसमें है, वो वापस सब नैरेटिव्स है, तो मेरे को मज़ा नहीं आता पढ़ के, बट जस्ट बिकॉज कि how to read annual reports अपना टॉपिक है, तो मैं आपको बता रहा हूँ क्या क्या चीज़ें आप देख सकते हो। फिर यहाँ पे एक टेबल होता है परफॉर्मेंस ट्रेंड रिपोर्ट, यहाँ पे जो टेन ईयर्स का परफॉर्मेंस है हर मैट्रिक फाइनेंशियल मैट्रिक्स पे आप यहाँ पे देख सकते हो। जैसे कि मैंने एक चीज़ जो नोटिस करी है, कंपनी का जितना एफ आई ट्वेंटी थ्री में रेवेन्यू था, ठीक है, एफ आई थर्टीन के अंदर, वो आज कंपनी का बेसिकली इबिटा बन चुका है, ठीक है। और ई पी एस एडजस्टेड, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट मैट्रिक है जो मुझे हमेशा अच्छा लगता है। कंपनी लगातार बाय बैक करती रहती है, जिसके कारण नंबर ऑफ शेयर्स कम होते जाते हैं, ठीक है। इसके कारण अगर आप देखोगे तो हमेशा ई पी एस जो है वो बेसिकली बढ़ता जा रहा है। ये है पावर ऑफ बायबैक। हम लोग ने बहुत बार यहाँ पे एक बार एक वीडियो बनाया था थोड़े टाइम पहले कि how buyback create share holder value, तो इसलिए यहाँ पे वैल्यू क्रिएट होता जाता है। अब क्या होता है, जैसे ही बायबैक होता है तो कंपनी के शेयर होल्डर्स कम हो जाते हैं, शेयर्स कम हो जाते हैं, बट कंपनी का बिजनेस और कंपनी का वर्थ तो उतना ही रहता है, ठीक है। तो पर शेयर होल्डर पे कंपनी की जो वर्थ है वो बढ़ जाती है। तो जैसे कि आपने देखा कि ईपीएस ग्रोथ किस तरीके से बायबैक के थ्रू यहाँ पे बढ़ गई है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रेशो एनालिसिस है जो आप यहाँ पे देख सकते हो। इसमें बहुत सारे रेशो इंपॉर्टेंट होते हैं। फॉर एग्जांपल TCS के केस में आपको हमेशा देखने का कि डेटर आउटस्टैंडिंग कितना है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे कंपनी का बेसिकली एक यहाँ पे मार्जिन कितने हैं वो आप देख सकते हो। एम्प्लॉय कॉस्ट एक इंपॉर्टेंट मैट्रिक होता है, ठीक है। थोड़ा बहुत डेट टू इक्विटी भी दे सकते हो, बट इस कंपनी में डेट नहीं है तो डेट टू इक्विटी की बात ही खत्म हो जाती है। यहाँ पे थोड़ा बहुत शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में भी डिस्क्लोज होता है, कौन टॉप टेन शेयर होल्डर्स हैं, उनकी कैटेगरी क्या है, कितना प्रमोटर ने होल्ड कर रखा है, कितना इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने होल्ड कर रखा है, वो यहाँ पे भी देखा जा सकता है, ठीक है। उसके बाद last but not the least सबसे इंपॉर्टेंट होता है जो यहाँ पे अभी अगर आप देखोगे तो वो 92 कंपेरेटिव असेसमेंट्स है, वो यहाँ पे आप देख सकते हो। बट सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है फाइनेंशियल एनालिसिस। फाइनेंशियल्स में क्या क्या चीज़ें देखनी चाहिए और बैलेंस शीट और वो सब है, तो उसमें मैं अभी एक क्विक आपको बता देता हूँ। देखिए इसके फाइनेंशियल्स काफ़ी साउंड है, अपन ने ऑलरेडी उसको एनालाइज किया है, ठीक है। बट यहाँ पे ये कंपनी का इंडिपेंडेंट ऑडिट रिपोर्ट है। इसमें दो चीज़ें होती है कि ऑडिट मैटर होता है, एम्फेसिस ऑफ मैटर और अदर मैटर पैराग्राफ होता है। ये तीन चीज़ें आपको हमेशा पढ़ने की हर इंडिपेंडेंट ऑडिट रिपोर्ट में, ठीक है। कहीं पे कोई एम्फेसिस ऑफ मैटर या फिर अदर मैटर पैराग्राफ नहीं होता है। जैसे TCS के ऑडिटर को कुछ भी नहीं लगा तो उन्होंने डिस्क्लोज नहीं किया, बट कभी भी ऑडिटर का कोई कंसर्न होता है तो एम्फेसिस ऑफ मैटर पैराग्राफ या फिर अदर मैटर पैराग्राफ के अंदर आता है, वो यहाँ पे आपको इंडिपेंडेंट ऑडिट रिपोर्ट में पता चलेगा, ठीक है। फिर ऑडिटर का ओपिनियन भी होता है, वो हमेशा देखना चाहिए, अनमॉड-, बेसिकली अनमॉडिफाइड ओपिनियन होना चाहिए, ठीक है। मॉडिफिकेशन जनरली ब-, बहुत सारी कंपनीज में नहीं होता है, बट आप कुछ पी एस यूज़ में देखेंगे मॉडिफाई, मॉडिफिकेशन होता है।
फिर यहाँ पे ये कंपनी की बैलेंस शीट है जो आप देख सकते हो। मैंने ऑलरेडी बताया हर बार बैलेंस शीट में दो तीन कंपोनेंट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कैश कितना है, रिसीवेबल्स कितने हैं, डेट कितने हैं, लोन्स एंड एडवांसेस ले ले कितने रखे, दे कितने रखे, और रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस कितने हैं। रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस ये तीन जो चार पांच चीज़ें जो मैंने आपको बोली है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है, बैलेंस शीट का जब भी आप एनालिसिस करते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे ये भी देख सकते हो कि कंपनी ने जो बताया कि मैंने इन्वेस्टमेंट कर रखा है वो कहाँ पे कर रखा है, ठीक है। इन्वेस्टमेंट मतलब अगर इन्वेस्टमेंट इन लिक्विड फंड्स बोला है तो कौन कौन से तरह के म्यूचुअल फंड्स में कर रखा है वो आपको नोट्स टू बेसिकली अकाउंट्स में दिखेंगे, ठीक है। तो वो आप यहाँ पे देख सकते हो। जैसे अभी मैं आपको बता दूँ ट्रेड रिसीवेबल्स कंपनी ने डिस्क्लोज किए हैं, तो अब यहाँ पे बताया कि अनडिस्प्यूटेड ट्रेड रिसीवेबल्स कितने हैं, डिस्प्यूटेड कितने हैं, तो वो यहाँ पे आप देख सकते हो। सब चीज़ों की डिटेल मिलती है, ठीक है। बहुत बार कंपनीज बहुत होशियारी से क्या करती है, मैंने बहुत सारी कंपनीज में देखा है, कंपनी अपना ट्रेड रिसीवेबल बता तो देती है ऊपर हेडिंग, बट कभी भी नोट्स टू अकाउंट में उसका डिस्क्लोजर नहीं देती है। बहुत सारी जैसे ब्राइटकॉम एक कंपनी है, ठीक है, वो अपना इन्वेस्टमेंट्स बताती है, बट है ना वो उन्होंने कभी नोट्स टू अकाउंट में ये नहीं बता रखा कि इन्वेस्टमेंट्स कर कहाँ रखे, ठीक है। तो वो एक इंपॉर्टेंट है जहाँ से आप देख सकते हो कंपनी के डिस्क्लोजर्स लेवल कितने अच्छे हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस की भी डिटेल होती है, पूरा यहाँ पे सेपरेट वो होता है रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस का, तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो, जहाँ से आपको पता पड़ेगा जैगवार से कितना रेवेन्यू आ रहा है, लैंड रोवर से कितना आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे अगर कंपनी की सब्सिडरीज हैं तो उनसे कितना रेवेन्यू आ रहा है वो भी आपको पता पड़ेगा। वहीं पे जैसे अगर ये देखोगे तो ये कंपनी का रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस का चिट्टा बिट्टा है, ठीक है। बाय बैक कितना हुआ, परचेज कितना हुआ, ब्रांड रिकग्निशन कितना हुआ, रेंटल फीस कितनी दी, एडवांस कितना लिया कितना दिया, ये सारी चीज़ें। ये ये सब मैट्रिक्स कब काम आते हैं, जब कंपनी पे थोड़े कंसर्न्स हो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस के। TCS being a professionally manage company, मुझे इतना ज़्यादा नहीं लगता। टीसीएस पे एक ही प्रॉब्लम है कि वो पूरे टाटा सन्स का बेसिकली फंडिंग करता है थ्रू बायबैक एंड डिविडेंड, बस वो आप ज़रूर देख सकते हो। बाकी टीसीएस इस तर, और किसी तरीके से ज़्यादातर है ना बाकी कंपनीज को सपोर्ट नहीं करता है। Buyback and dividend has been the major basically वो होता है। अच्छा, टीसीएस पे एक हमेशा इंपैक्ट आता है, जब भी टाटाज कोई बड़ा प्रोजेक्ट प्लान करते हैं तो टीसीएस के बिजनेस वर्टिकल पे यहाँ पे हमेशा इंपैक्ट आएगा। अगर मान लीजिए कल को टाटाज बोलते हैं हम फिफ्टी बिलियन डॉलर या टेन बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट सेमी कंडक्टर में करेंगे, तो उसका इंपैक्ट आप टीसीएस पे देख सकते हो कि थोड़ा नेगेटिव है, क्योंकि टाटा सन्स का मेजर सोर्स ऑफ फंडिंग है टीसीएस का डिविडेंड और टीसीएस का बायबैक, ठीक है। तो वो आप हमेशा वो नेगेटिव इंपैक्ट लाता है। So that's all from my side in terms of annual report. आपको कैसे पढ़नी चाहिए, क्या क्या चीज़ें देखनी चाहिए, हम लोग ने लगभग सब चीज़ें डिस्क्लोज और यहाँ पे डिस्कस करी है, ठीक है। अब यहाँ पे आप यही सारी चीज़ें स्क्रीनर डॉट इन पे जाके आप देख सकते हैं और उनके रेशो एनालिसिस वगैरह, वैल्यूएशंस वगैरह, शेयर प्राइस का क्या इंपैक्ट है, पी कितना है, पीबी कितना है, ठीक है, वो सब चीज़ें आप देख सकते हो। So that's all from my side. Hope you like this video. थोड़ा वीडियो लंबा हो गया है, बट आप प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आज आपने ये तो जान ही लिया कि एटलीस्ट Annual Report कैसे पढ़ी जा सकती है। Thank you so much and please share and subscribe our channel. Thank you.